एक समय था जब लोग प्यार के रिश्ते में पड़ते थे तो प्यार शादी तक ज़रूर पहुंचता था, लेकिन आज यह रिश्ता शादी तक नहीं पहुंच पाता, उससे पहले ही ब्रेकअप हो जाता है। कई वजह हैं इसकी। दोनों में प्यार है पर अंडरस्टैंडिंग नहीं है। लड़का लड़की को नहीं समझ पाता, लड़की लड़के को नहीं समझ पाती, तो लड़ाई हो जाती है। लड़का लड़की की खुशी में खुश नहीं होता, लड़की लड़के की खुशी में खुश नहीं होती। लड़का लड़की के दुख में दुखी नहीं होता, लड़की लड़के के दुख में दुखी नहीं होते। तो क्या प्यार है ये? दोनों के अंदर इमोशंस ही नहीं है, कहाँ दिख रहा है प्यार? अगर कोई दिन फिक्स हुआ मिलने का और कोई मजबूरी आ गई तो दूसरा उसको समझना ही नहीं चाहता। मान लो लड़का कह रहा है कि मेरे पापा की तबीयत ठीक नहीं है, इस संडे को मुझे पापा को डॉक्टर के पास लेके जाना है, तो लड़की कहती है तुमने ठेका ले रखा है, तुम्हारा भाई भी तो जा सकता है। ऐसी भाषा लड़के का लड़की से प्यार कम कर देती है। दोनों एक दूसरे पर हावी रहना चाहते हैं। लड़का कहता है कि जो मैं कहूँ वो हो, लड़की कहती है जो मैं कहूँ वो हो। एडजस्ट करने को कोई तैयार नहीं है। पेशेंस दोनों में नहीं है, आजकल तो किसी में भी नहीं है। जहाँ बहस हुई वहीं लड़ाई हो जाती है। ये नहीं कि एक बोल रहा है दूसरा सुन ले। कहने का मतलब है कि जब रिश्ता, लव लाइफ का रिश्ता लंबे समय तक चलता है तो फॉर्मेलिटी ख़त्म हो जाती है और एक दूसरे का असली रूप सामने आने लगता है और प्यार कम होने लगता है। लड़का लड़की की ब्रेकअप की एक वजह यह भी है कि लड़का लड़की के साथ बैठा हुआ है पर तारीफ वहाँ जाती हुई लड़की कर रहा है, तो लड़की को यह बहुत बुरा लगता है। अगर कोई भी लड़की लड़के की बराबरी करेगी, पूरी बहस करेगी, हर का हर बात का जवाब पलट कर देगी, तो लड़का उस लड़की को अपने से शादी के लायक नहीं समझता है और ब्रेकअप कर लेता है। देखिए, इस बात में कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है कि ये इंडिया है, लड़के कितना खरा काम करते हैं और लड़कों को कैसा पाला जा पाला जाता है ये आपको अच्छी तरह पता है। लड़कों का दर्जा ही ऊंचा माना जाता है। अगर आप ये सोच मन में बना लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको इतनी लड़ाइयाँ होंगी। ब्रेकअप कहाँ होता है? जहाँ ईगो आगे आ जाती है। लड़की सोचती है कि इसने मुझे कैसे बोला। लड़का लड़की दोनों को बोलूँगी कि मान लो अगर आप सेवेंटी फाइव परसेंट भी आपकी लव लाइफ सही चल रही है और लड़का लड़की के मन में शादी का विचार भी है, लेकिन लड़का यह कह देता है कि मेरे घर में खाना लेडीज़ बनाती हैं, मेड की हेल्प नहीं ली जाती। तो लड़की को लगता मेरे बस की नहीं है कि नौकरी करके और खाना वाना बनाना। तो लड़की ब्रेकअप करना ज़्यादा पसंद करती है, क्योंकि उसके घर में तो उसके कितने किसी किचन में घुस का भी नहीं देखा। उसके घर में तो फुल टाइम मेड है, उसे तो किचन की एबीसी भी नहीं आती। या कई बार लड़के को लगता है कि ये लड़की मेरे घर में नहीं चल पाएगी, इसका स्टेटस बहुत हाई है, तो वह ब्रेकअप करना ज़्यादा पसंद करता है। कभी लड़के के पास टाइम है तो लड़की के पास नहीं है, लड़की के पास टाइम है तो लड़के के पास नहीं है। तो दोनों इस बात पर लड़ते हैं कि उस दिन मैं फ्री हुआ तो मुझसे मिलने नहीं आई, तो लड़की बोलती है मैं फ्री थी तू मिलने नहीं आया। तो ऐसे में लड़ाई ही होती है, दोनों का प्यार कम होता है, क्योंकि दोनों को एक दूसरे की मजबूरी पता नहीं है और नहीं पता, और अगर वो बता रहे हैं एक दूसरे की मजबूरी तो वो समझना ही नहीं चाहते। किसी भी लड़का लड़की को अपनी फैमिली, अपनी फ्रेंड्स को भी टाइम देना होता है कि नहीं सारा दिन ये लव लाइफ ही बितानी पड़ती है। आखिर में मैं यही कहूँगी कि दोनों को एक दूसरे का नेचर समझ जाना चाहिए और वो समझते ही नहीं हैं और दोनों एक दूसरे पर अपनी इच्छाएं थोपते हैं, लड़ाई होती है और ब्रेकअप हो जाता है। Thanks for watching.